Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Computer ka wallpaper kaise change karen। अगर आप अपने Computer स्क्रीन पर अपना मनपसंद wallpaper लगाना चाहते हैं या फिर जो ये wallpaper है नॉर्मल वाला, इसको चेंज करके कोई दूसरा wallpaper लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चलिए देखते हैं Computer की स्क्रीन का wallpaper kaise change करते हैं। बहुत ही आसान है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले खाली जगह पर कहीं पर भी माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ पर इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनलाइज, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग ओपन होगी। अब यहाँ पर देखिए कोने में आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड का, इस पर आपको क्लिक करके रखना है। अगर यहाँ पर बैकग्राउंड का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो ऊपर एक सर्च बार है, यहाँ से आप सर्च कर लीजिएगा बैकग्राउंड। ओके, तो यहाँ बैकग्राउंड पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड का ऑप्शन है, यहाँ पर पिक्चर्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पिक्चर पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आप चाहें तो सॉलिड कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप कोई सा भी कलर सेलेक्ट करेंगे तो डेस्कटॉप स्क्रीन का कलर चेंज हो जाएगा। यहाँ देखिए कलर चेंज हो गया। अगर आप यहाँ पर कोई और चीज़ लगाना चाहते हैं, जैसे स्लाइड शो लगाना चाहते हैं, तो स्लाइड शो पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप कुछ पिक्चर्स को लगा सकते हैं जो आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर कुछ टाइम बाद स्लाइड होता रहेगा, वीडियो की तरह चलता रहेगा, थोड़ी थोड़ी देर में ये बदलता रहेगा। ओके, तो आप अपने हिसाब से यहाँ ब्राउज पिक्चर पर क्लिक कीजिए और जो जो फोटो आप स्लाइड में डालना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिए और वो फ़ोटो टाइम टू टाइम बदलता रहेगा। यहाँ पर आप टाइमिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं, एक मिनट, दस मिनट, तीस मिनट, एक घंटा, छः घंटा, एक दिन। तो जितना आप टाइम सेलेक्ट करेंगे उतने टाइम के बाद आपका जो wallpaper है वो ऑटोमेटिक चेंज होता रहेगा। अगर आप यहाँ पर wallpaper दूसरा लगाना चाहते हैं तो यहाँ पिक्चर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पर आपको कुछ wallpaper सजेस्ट करेगा सिस्टम की तरफ से। यहाँ पर सिस्टम की तरफ से कुछ wallpaper दिया हुआ है, इसमें से अगर आपको कोई wallpaper लगाना है तो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको खुद का कोई wallpaper लगाना है तो यहाँ ब्राउज़ का एक ऑप्शन है, ब्राउज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। तो जो भी wallpaper आपको लगाना है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चूज़ पिक्चर, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर ये जो सिस्टम का wallpaper दिया हुआ इसी को लगाना चाहता हूँ। तो यहाँ से आपको इस फ़ोटो पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका wallpaper चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर एक ऑप्शन है चूज़ अ फिट, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको ये फिल वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करके रखना है ताकि आपका wallpaper कहीं से भी कटा हुआ ना रहे। इसके बाद जब आप इसको कट करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे आपके Computer स्क्रीन का wallpaper चेंज हो गया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।